नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का KD CLASSES INDIA में। इस वीडियो में snake के बारे में जानेंगे, सांप से रिलेटेड जो भी फैक्ट आते हैं CTET में उन सभी को जानेंगे। ये सांप की इमेज है और ये इसमें जो फैक्ट आते हैं उनको जान लेते हैं पॉइंट बाय पॉइंट। सांप सरीसृप प्रजाति का रेंगने वाला जीव है। ये किस जाति का है? सरीसृप प्रजाति का। और ये रेंगने वाला होता है, रेंगता है। सांप को किसानों का मित्र कहा जाता है। क्या कहा जाता है? किसानों का मित्र। और क्या कहा जा, और किसको कहा जाता है? केंचुए को। केंचुए को भी किसानों का मित्र कहा जाता है, क्योंकि यह चूहा को खाता है, चूहा को खा लेता है ये। भारत में चार प्रकार के जहरीले सांप पाए जाते हैं जो निम्न हैं। कौन से कौन से हैं? नाग, नाग को कहते हैं किंग कोबरा, करैत, अफाई, दुबोइया। ये चार प्रकार के हैं जो भारत में पाए जाते हैं, जो जहरीले हैं। नाग है, कुरैत, अफाई, दुबोइया। नेक्स्ट पॉइंट है नाग या किंग कोबरा। नाग को क्या कहते हैं? किंग कोबरा। एकमात्र ऐसा सांप है जो अपने बच्चों को पालने के लिए क्या बनाता है? घोंसला बनाता है। बच्चों को पालने के लिए घोंसला बनाता है ये। नेक्स्ट पॉइंट है सांप के दो खोखले दांत होते हैं जिसके माध्यम से वे किसी जीव में विष या जहर को छोड़ते हैं। जैसे काट लेते हैं तो विष को छोड़ना होता है तो उसके दो दांत होते हैं, दो खोखले दांत होते हैं जिसके माध्यम से वो विष डाल देता है उसमें। इस जगह से, इस जहर से बचने के लिए उस व्यक्ति को सीरम नाम की दवाई दी जाती है। कौन सी दवाई दी जाती है? सीरम के नाम की, जो सांप के जहर से ही बनाई जाती है। सांप के जहर से बनाई जाती है ये। यह रेंग कर चलते हैं, इनके दांत नुकीले होते हैं, लेकिन यह अपने शिकार को चबाकर नहीं खाता, बल्कि पूरा निगल जाता है। चबाकर नहीं खाता, पूरा निगल जाता है ये। इनके कान नहीं पाए जाते। नेक्स्ट पॉइंट है सांप का जीवन काल आठ से बारह वर्ष का होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो CTET में पूछे गए हैं ये सभी। सांप के बाहरी कान नहीं होते, वह जमीन पर हुए कंपन को ही सुन पाता है। नेक्स्ट पॉइंट है सपेरों को क्या कहते हैं? कालवेलिया। कालवेलिया भी कहते हैं। कालवेलिया नाच में सांप जैसी मुद्राएं होती हैं। कालवेलिया जाति के रोशन नाथ जी, कौन है ये? रोशन नाथ जी अपने जाति में बहुत मशहूर थे। ये क्यों मशहूर थे? ये मशहूर थे बहुत आसानी से खतरनाक और जहरीले सांप को पकड़ लेते ये, पकड़ लेते थे ये रोशन नाथ जी।
ये क्वेश्चन पूछा गया है, ये कौन है? ये रोशन नाथ जी। तो इतने ही इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं इनसे रिलेटेड जो CTET में पूछे गए हैं सांप से रिलेटेड। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप टेलीग्राम से जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया है, उससे जुड़ जाइए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।